एक दो जक्म हो तो कहो, सारा बदन है चलने, दर्द बेचारा प्रेशा है, उठू तो कहां से? जिलाब परशत अध्यक्स के चुनाओं में उनकी क्या प्रमिकार ही, यह मदवनी के सभी लोगों को मालू है, उन वही शाथी ने इस चुनाओं में भी उसी तरह गठ्जोर करकर और उमिद्वार बनने का काम किया, बागी उमिद्वार बिर्दली उमिद्वार बनने थे, कि ही के बारे में संपाप्री, यह बतासा और संपाप्री का गठ्जोर था कि एंडियो को रोगा, यह काला धन कहां साया, इसकी जाच आइकर युहार को करना चाहिए, और मैं प्यमों में भी रहानमंत्री कारजाले को भी पत्र लिखूंगा, कि जिस धन सिर्थ काला धन इस सुनाओं में निकला है, उसकी जाच करा है, आप जब भोंट को देखेंगे, तो मेरा भोंट जो आया, और जो बागी प्रत्यासी ने भोंट काटा, जदी हम दोनों को जोड़ते हैं, तो प्रत्याम बढ़ी अदा में हमागे हैं, सुनाओं जीके हुए थे, जदी पंचायत प्रतिन्दियों के मान सम्मा के साथ कोई खिलवार करने का काम करेगा, उसको मैं परदास नहीं करूँ, मैं एक से एक बजा दूँगा, और पंचायत प्रतिन्दियों का मान सम्मा आड़ने के बाद भी करता हैं, हम बढ़ाई देते हैं, तो निर्दरिये प्रत्यासी के यह यहां से जीत हुई है, अंभिका गुलाव यादव, उसको जीत का बहुत बहुत बढ़ाई देते हैं, हम अनुआज करते हैं चुनाव आयों को, जिरा परशासन को, और पुलीस परशासन को, कि इस प्रक्स हम से चुनाव यहां कड़ाया है, मैं चुनाव हाड़ गया हूं, मैं चुनाव हाड़ा हूं, मैदान नहीं हाड़ा हूं, और हम धन्वाद देते हैं, अपने पार्टी के नेता हूं, बिहार के लोग प्रिये मुख पंत्री माने हैं, अदर ये नितीस कुमार जी हूं, तमाम इसे नेता, जो इमांदारी पुर्वक मेरे साथ रहे, मैं हूं स सब को धन्वाद देता हूं, सब के बढ़ती आवहार पड़कर करता हूं, और जो लोग नहीं रहे, जो लोग पतासा और संपापड़ी के लालच में, सब को मालूम है, कोन लोग क्या किये नहीं किये, कोई छिपा हुआ नहीं है, वो लोग जदी मुले मदद नहीं भी किये हैं, सिर्फ मंच पर ही आकर भासन देने का काम करके अपना अप्चरिकता पुरा करने का काम किये, हैं, विशे नेताओं को भी मैं धन्वाद देना चाहता हूं, और मैं आपके माध्यम से तमाम एंडिये के नेताओं, एंडिये के सभी सम्मानित कर्ज करताओं को खाना चाह क्या भारतिय जन्ता पाटी ने आपको पूरा सहयोग नहीं दिया क्योंकि जिस तरह से सुमन जी खड़े थे और सुमन जी के साथ पूरा भारतिय जन्ता पाटी का जमीनी कार्यकरता जुड़ा हुआ दिखाई दिया है साथ ही सुमन कुमार महसेट के प्रचार में भी मोदी जी और भारतिय जन्ता पाटी के तमाम बड़े नेताओं की तस्वीरे रही है उसके बावजूर चुनाव आयोग ने कोई नहीं कठोर करवाई की और नहीं जिला अस्तर पर या राजी अस्तर पर भारतिय जन्ता पाटी तो क्या भारतिय जन्ता पाटी भीतर कहते से इसकी सिखायद हमने यहां जो रिटर्णिंग ऑप्सर्ट के जिला पराजी कारी को मैंने रिटेर्मेंट या था मैंने अब्जर्बर को भी रिटेंवेंट लिया पता नहीं किस कारण सो लोग करवाई नहीं कर पा है ये सवाल आप लोगों को जो रिटर्निंग अब्शर्ट से जिला पदा जिकारी उन से पुछना चाहिए और मैं किसी दल का हमरा चार पार्टी का गड़्बंद है जन्ता पार्टी है और पाराश जी का राष्ट्री और लोग जन्सक्ति पार्टी तो मैंने सवयोगी दल कहां है किसी दल का नाम नहीं थे रहा हो और सब लोग सारे दल के निटाओ सवाथ आग मंतन करना चाहिए तो कि चुनाओ जो हो गया यहां जो जीत हार पुनाता हो लेकिन आ आगी प्रत्यासी लड़े जब हो गया कि जन्तादल उन्याटेट में श्रिप चला गया तो कंफुजन पईदा करते रहे वह जन्तादल उन्याटेट के तमाम नेताओं के हां दौर लगाते हैं कि भाया हमसे बढ़िया उमिद्वार कोई नहीं है आप हमको टिकर दे दिए उससे पूर में और राष्टिये जन्तादल का भी दर्वाजा कटा है सब लोगों को मालूम है वहां से जब इंकार कर गया तो जन्तादल उन्याटेट के दर्वाजे पर जाना सूर्ट कि पठनास लेकर दिली तक दौर लगाते रहे और जब उसमें सपल नहीं हुए तो गटमंधन था एक और निर्दलिये परत्यासी के साथ गटमंधन हुआ जिस तरह जिलाप्रशत अध्यत के चुनाओं में हुआ था सम्चुता उसी तरह हुआ उनको तो सब लोग जान चुका है पिछले बार मुझे नहीं कहाना चाहिए जब लोग सभा का चुनाओं गए था उस समय में क्या हो किये थे वहीं मुकेश रहनी जी कि हाँ लोग सभा का टिकट लेने के ये गए अगरीम भी जमा हो गया था और जब उसमें सब्भल नहीं हुए तो फिर विदान सभा में मां बाब के साथ गदारी नहीं कर सकता हूं मैं मुझे आप लोग के माधन से जाना चाहता हूं कि आपने इस सुनाओं में क्या किया कि इसके साथ गदारी किया पुरे प्रदेश में एंडिये का पुरदर्शन बढ़िया रहा है जग्यू और भाजपा दोनों का मधुवनी में नहीं लगता है आपको की गठबंधन ने ढंग से काम नहीं किया ने था परिनाम आपके लिए सकारात्मक रहता मैं इस पर ने कुछ कवा है लेकिन मैं एक परत्यासी के रूप में गठबंधन धर्म का इमांदारी पुरवग निर्वन किया मैं तो कहा हमारे एलक्षन के जो कोडिनेटर थे हो सहयोगी दल से थे जिलाम में चलता था सबका ने सयोगी दल के लोग ही करते थे तू मैं तो इमांदारी पुरवग से गठबंधन धर्म का पालंग किया है और आगे उसे इमांदारी पुरवग गठबंधन धर्म का पालंग करते रहे हैं और चुनाओं का जो खेला-बेला हुआ और बंदी से चिपा हुआ नहीं तीर भी से हुआ हुआ है आज प्रधान मंत्रिती का महत्वा कंशी योजना है काला धन निकाना लेकिन काला धन का उब्योग इस धन से मौलवनी में हुआ हमको ने रखता है संपूर्ट बिहार में कही सब्सक्राइब करना चाहते हैं कि इस पर नजर रखना चाहिए और अभी भी समय है कि यह काला धन कहां साया इसकी जांच आइकर विवहाग को करना चाहिए कि और मैं पियमों में भी रहानमंत्री कारजाले को भी पत्र लिखेंगा कि जिस धन से काला धन इस चुनाव में निकला है इसकी जांच कड़ा है इस फन कहां से आ रहा है कि आपने देखा होगा पिछले कुछ दिन पढ़िए जिलापरसद अध्यक्ष का चुनाव गुआ था और उस अध्यक्ष के चुनाव में एंडिये और महागड़ बन रहा है यह बीच में लड़ा है लेकिन हमारे ही एक साथ जिलापरसद अध्यक्ष के चुनाव में उनकी क्या प्रमिकार है यह मदवनी के सभी लोगों को मालों उन अब वही साथी ने इस चुनाव में भी उसी तरह गठ जोर करकर और उमिद्वार बनने का काम किया बागी विद्वार बिटली उमिद्वार बने थे चुनाव चित जोर जो लोग कर रहे थे बातासा और इसी के बारे में शनपाप्री यह बतासा और शनपाप्री का गठ जोर था कि एंडिया को रहो है आप जब भौंट को देखेंगे तो मेरा प्रत्याशी ने भौंट काटा ज़दी हम दोनों को जो जोड़ते हैं तो प्रत्याशी जिस दल से हैं उस दल के प्रदेश में तुरित से भी बात किये थे कि शहाब इंपर करवाई किजिए पार्टी से निकालिए जंडा लगा रहे हैं आपके दल का प्रदहान मंत्री जी का फोटो लगा रहे हैं तो प्रदेश में तुरुत के द्वारा मधेश सहाब कहा गया कि 2020 में हुआ तिन्हीं और पार्टी से विधान सभा का चुनाव और उसके बाद वापसी हमारी दल में नहीं हुआ और जिस दल से चुनाव लड़े थे वह दल को आप एंडिये महाही में यह करकर टालते हैं लेकिन हम निवेदम करते हैं उस दल के प्रदेश ने तुरुत से आप लोगों के माध्यम से कि उन्हों को आप मन्थर ये करना च तो फिर प्रदेश कार समीथी के बैठट में उलगाता क्यों जाते रहें बिना बुलाए वह दू जाते नहीं होंगे जिला कमिखी के बैठट में जाते रहें कि और लास्ट तीन दील में भारा को बनांति हमने तुरा चुनाव का कमान अपने सर्योगी दल को दे रखा था जुनाव के कलाूद़र गर्चा देर के को देर tamे दर से है När रान मैं और फूर्पक गट्मंधन धर्म का पालन किया रहा में लेकिन आपने क्या किया यह आपको आत्मंधन करने की ज़रूब्र है सवाल यह अस्थाई निकाई चुनाव का नहीं है है और वाल आगे पिछुनाव होने हैं बिधाई सभा का चुनाव होना है लोग यह गर्ट बंद्धर्म का अभी ऊंडे यानना चाहता हूं कि मैं एक इंडिये का कर्च करता हूं इसलिए जानने का हख और अधिकार है आप बता जें कि आगे भी इसी तरह का होगा वह सकता है मेरा जो कार्जकाल था 9-15 उस कार्जकाल में मेरे काम से पंचायत प्रतिन दी संकूष्ट नहीं हो या वनके उनिक भड़ाव लेकि जो प्रत्यासी चुनाव दीती हैं मैं उनसे भी अपील करता हूँ कि आप से पंचायत प्रत्रिदियों को बहुत उमीद है और मुझे उनसे उनका तोड़ा उतरने का काम करेंगी देख दो तो उनका उधारन आप लोग के माध्यम से सोचल मेडिया मेडिया के माध्यम से माई भी में देखा था कि छोब महिना के अंदर उनका गोष्णा था कि वाट सदस का मांदे 5,000 उपया परतिमा वो करेंगी और इस तरह की कई गोष्णा आई था मुझे उमीद है कि उनका जो वादा था सही समय पर अपना वादा को भी पूड़ा करेंगी इसके अलावा सरकार हमारी है कि एंडिये की बिहार में सरकार है और मैं एंडिये का कर्च करता हूं जनका जब उन्याटिट का मैं कर्च करता हूं अधर निया नितीश कुमार जी का सिपाही हूं जदि पंचायत परतिदियों के मान सम्मा के साथ कोई खिलवार करने का काम करेगा उसको मैं परदास नहीं करणा मैं एंड से एंड बजा दूगा और पंचायत परतिदियों का मान सम्मा अर्णे के बाद भी करता हूं